नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। दुनिया का दिल जीत लेने वाली सुर कोकिला लता मंगेशकर अब हमारे बीच नहीं है। मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में बयानवे साल की आयु में लता दीदी का निधन हो गया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सुर कोकिला और बुलबुल हिंद जैसे शब्दों से नवाजी जा चुकी हिंदी गीत संगीत की आन बान शान कोकिल बहनी लता मंगेशकर भी किसी को अपना दिल हार चुकी हैं। वैसे तो लता मंगेशकर के देश दुनिया में करोड़ों चाहने वाले हैं और उनके मन में अक्सर ये सवाल आता है कि आखिर उन्होंने शादी क्यों नहीं की, क्यों लता मंगेशकर ने ज़िंदगी भर कुंवारा रहना कबूल किया। ज़िंदगी के नए दौर की शुरुआत का फ़लसफ़ा यूं थाम देने की असली वजह आखिर क्या है। तो आइए आज आपको लता दीदी की अधूरी प्रेम कहानी या यूं कहें कि उनकी शादी ना करने की वजह के बारे में बताते हैं। दरअसल लता जी को डूंगरपुर राजघराने के महाराज राज सिंह से प्यार हो गया था। राज सिंह ने अपने माता-पिता को वचन दिया था कि वो किसी भी आम घराने की लड़की से शादी नहीं करेंगे और अपने माता-पिता से किए गए इस वादे के कारण ही महाराज राजा सिंह वचनबद्ध हो गए और उन्होंने लता जी से शादी नहीं की। इतना ही नहीं, लता मंगेशकर के भाई राज सिंह के अच्छे दोस्त भी थे और राज सिंह लता को प्यार से मिट्ठू कहकर बुलाते थे। राज सिंह को क्रिकेट से बड़ा प्रेम था। उन्होंने करीब 16 सालों तक पहले दर्जे का क्रिकेट खेला। इसके अलावा वो दो बार नेशनल टीम के सेलेक्टर भी बने। चार बार भारतीय टीम के विदेशी दौरे का प्रबंध किया, लेकिन वो अपने वचनों में बंधे रह गए, जिसकी वजह से उन्होंने लता मंगेशकर से शादी नहीं की। वहीं अन्य जानकारी के मुताबिक अगर आपको बताएं तो लता मंगेशकर अपने शादी के सवालों पर हमेशा से ही कहती आई हैं कि अपने घर की जिम्मेदारियों की वजह से उन्होंने शादी नहीं की थी। उनकी माने तो बहुत कम उम्र में उनके ऊपर कई बड़ी जिम्मेदारियां आ गई थी, जिस वजह से वो शादी के बारे में नहीं सोच पाई और इसीलिए उन्होंने ज़िंदगी भर कुंवारा रहना कबूल किया।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।